Hello students, class 11th accountancy unit third recording of business transaction में हमने जर्नल एंट्री स्टार्ट किया था बनाना और हम डीके गोयल के बुक से प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे जर्नल का, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर वन टू नाइन तक, आई थिंक क्वेश्चन नंबर हमने वन टू टेन तक हमने कंप्लीट कर दिया है। आज हम है क्वेश्चन नंबर इलेवन से स्टार्ट करेंगे। तो यूनिट थर्ड है आपका recording of business transactions. Recording of business transaction, इसमें आज हम आपका स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन से। इस क्वेश्चन को हम दो पार्ट में सॉल्व करेंगे, पूरा डिटेल में हम आपको समझाएँगे कि क्वेश्चन क्या कहता है और किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। आपका कहता है pass journal entries for the following. तो जो नीचे आपका ट्रांजैक्शन है उसका आपको जर्नल एंट्री पास करने को कहता है। आप जो है इसको फॉर्मेट पर बनाओगे, हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आप डेट के कॉलम में डेट लिख लेना 2019। इसके बाद आपका जो ट्रांजैक्शन स्टार्ट है वो 6 जनवरी से है, तो यहाँ आप डेट के कॉलम लिखोगे जनवरी सिक्स। क्या कहता है सबसे पहला जो है आपका ट्रांजैक्शन वो देखते हैं हम। यहाँ पे कहता है परचेज गुड्स फ्रॉम हेनरी, तो बिजनेस ने गुड्स परचेज किया है। देखिए यहाँ पर हम देखेंगे ये है बिजनेस और ये है हेनरी। बिजनेस ने गुड्स परचेज किया है, ठीक है, किससे परचेज किया है? हेनरी से परचेज किया है। तो कहता है कि purchase goods from Henry for fifty thousand, पचास हज़ार का जो है बिजनेस ने वो गुड्स परचेज किया है। किससे परचेज किया है? हेनरी से परचेज किया है। ऑन टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट, जिसमें दस परसेंट का बिजनेस ने ट्रेड डिस्काउंट दिया है और फोर परसेंट का कैश डिस्काउंट यहाँ पर मिला है। And paid sixty percent amount by cheque, और बिजनेस ने हेनरी को जो है सिक्सटी परसेंट का अमाउंट जो है उसका चेक से पेमेंट किया है यहाँ पर। तो क्या जर्नल एंट्री इसका बनेगा अब हम वो देखते हैं। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर जर्नल एंट्री को बना लेंगे और फिर देखेंगे कि किस तरीके से इसका हम इसको रिकॉर्ड करते हैं। देखिए जर्नल एंट्री आपका क्या बनेगा, देखिए जर्नल एंट्री जो है आपका बनेगा, बिजनेस ने परचेस किया है तो बिजनेस का स्टॉक बढ़ेगा, यहाँ पे हम लिखेंगे परचेज अकाउंट को डेबिट करेंगे, ठीक है। इसके बाद किससे परचेस किया है तो 60% जो है अमाउंट वो कैश में भी पेमेंट किया जा रहा है, चेक के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे बैंक, यानी कुछ अमाउंट जो है बिजनेस ने वो चेक के थ्रू यानी बैंक के थ्रू यहाँ पर पेमेंट किया है, सो हम यहाँ पर बैंक लिख दिए, ठीक है। इसके बाद जब बिजनेस ने सामान परचेस किया हेनरी से तो कैश डिस्काउंट मिला, यहाँ पर डिस्काउंट मिला तो बिजनेस को फायदा है, सेल करता तो बिजनेस को डिस्काउंट देना पड़ता, जब परचेस किया तो डिस्काउंट मिलेगा, इसलिए बिजनेस के लिए फायदा है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे discount received account, discount received account, ये हो गया बिजनेस के लिए फायदा। Credit all income and gain यहाँ पर नॉमिनल अकाउंट के रूल से। सारा पैसा जो है वो बिजनेस ने हेनरी को पेड नहीं किया है, यहाँ लिखता है ओनली 60% जो है पेड किया गया है, तो कुछ पैसा उधार में भी है, इसलिए यहाँ पर हेनरी का नाम भी आएगा, यहाँ पर लिखेंगे हम हेनरी जो उधार में है। चलिए अब जो है इसका हम कैलकुलेशन करना स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके। देखिए क्या कैलकुलेशन होगा, कितने का जो है वो बिजनेस ने गुड्स परचेज किया है, तो यहाँ पर है आपका 50,000 का। 50,000 में से क्या कहता है आपका, 50,000 में से आपका कहता है कि 10% तो आपका ट्रेड डिस्काउंट है, कितना है 10% का ट्रेड डिस्काउंट, तो 50,000 का 10% निकालिएगा तो टीडी कितना आ जाएगा, 50,000 का 10% अगर निकाला जाए तो ये आएगा 5,000 रुपये। यानी ट्रेड डिस्काउंट का कोई अलग से जनरल एंट्री पास नहीं करते हैं हम, तो 5,000 रुपया जो है आपका कितना आएगा, 5,000 टीडी आएगा आपका, ये डायरेक्ट आपका इसमें से माइनस हो जाएगा। तो कितने का एक्चुअली में बिजनेस ने परचेस किया है, 45,000 का परचेस किया है बिजनेस ने। अब इसको दो पार्ट में बांट दीजिए, एक कैश वाला पार्ट जो बिजनेस ने कैश पेमेंट किया है बैंक के थ्रू, एक कैश वाला पार्ट, और दूसरा अभी भी जो उधार है यानी जो पेमेंट नहीं है वो वाला पार्ट, क्रेडिट वाला पार्ट। दो पार्ट में इसको हम बांट दिए। अब क्या करना है, देखिए 45,000 में से कहता है कि सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी परसेंट जो है वो कैश में पेमेंट किया गया है, बैंक के थ्रू यहाँ पे पेमेंट किया गया है। कितने का, तो 45,000 का। 45,000 का कितना पेमेंट किया गया है, यानी बिजनेस ने कितना हेनरी को पेमेंट किया है, तो 60%। अगर 60% निकालोगे 45,000 का तो ये आपका आएगा सत्ताईस हज़ार रुपया। कितना आएगा? सत्ताईस हज़ार रुपया, यानी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड जो है वो पेमेंट यहाँ पर किया गया है। अब कैश डिस्काउंट किस पर मिलेगा? अगर ये सत्ताईस हज़ार है तो आप पैंतालीस हज़ार में से सत्ताईस हज़ार को अगर आप माइनस कर दोगे तो आएगा आपका अट्ठारह हज़ार रुपया। पैंतालीस हज़ार में सत्ताईस हज़ार गया तो अठारह हज़ार रुपया अभी भी उधार पे है, यानी क्रेडिट में है। आप इसको ऐसे भी निकाल सकते हो, फोर्टी फाइव का अगर सिक्सटी परसेंट दे दिया गया है, यानी सत्ताईस हज़ार रुपया कैश दिया गया है, तो सिक्सटी परसेंट तो दिया गया, यानी फोर्टी परसेंट अभी भी क्रेडिट पे है, उधार पे है। इसको आप निकाल लो, अठारह अठारह हज़ार हो गया। ये अभी भी जो है आपका क्रेडिट में है, उधार में है। अब देखिए यहाँ पर पैंतालीस हज़ार को दो भागों में बांट दिया गया है। पैंतालीस हज़ार का जो कैश में पेमेंट किया है बिजनेस ने हेनरी को वो है, और अभी भी जो हेनरी को पेमेंट करना है बिजनेस को वो अठारह हज़ार रुपये है यहाँ पर। क्लियर है बात? अब बताइए कैश डिस्काउंट किस पे मिलेगा? जो इमीडिएट पेमेंट है उस पे मिलेगा, पैंतालीस हज़ार पे नहीं मिलेगा। जो उधार पे है उस पे कैश डिस्काउंट नहीं मिलता है। जो इमीडिएट कैश पेमेंट किया गया है सत्ताईस हज़ार पे, उसी पर कैश डिस्काउंट यहाँ पर मिलेगा। तो हेनरी जो है बिजनेस को कैश डिस्काउंट किस पर देगा? जो बिजनेस ने इमीडिएट पेमेंट किया है यहाँ पर, यानी सत्ताईस हज़ार पर मिलेगा। तो चलिए कितना मिलेगा, सीडी कितना होगा? तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का कितना परसेंट आपका दिया हुआ है क्वेश्चन में देखिए, फोर परसेंट का, नहीं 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 नहीं, हाँ यहाँ पर आपका फोर परसेंट का जो है वो डिस्काउंट है, कैश डिस्काउंट। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे तो यह जगह वन ज़ीरो एट ज़ीरो यानी वन थाउजेंड एटी रुपीज़ का जो है यहाँ पर बिजनेस को डिस्काउंट मिलेगा, बिजनेस को फ़ायदा होगा। तो अल्टीमेटली बिजनेस ने कितना पे किया? पच्चीस हज़ार, twenty five thousand nine hundred twenty rupees, twenty five thousand nine hundred twenty rupees business ने पे किया हेनरी को। ठीक है, ओके। अब चलिए इसका एंट्री हम करना शुरू करते हैं। ये आपका कैलकुलेशन था, जनरल एंट्री हमने पास कर लिया है। बताइए आफ्टर ट्रेड डिस्काउंट बिजनेस ने परचेस कितना किया? पचास हज़ार का था, जिसमें से टीडी के लिए अलग से कोई जनरल एंट्री पास नहीं करते हैं, और ट्रेड डिस्काउंट है कितना यहाँ पे निकला? पाँच हज़ार रुपया। तो बिजनेस ने कितने का परचेस किया? फोर्टी फाइव थाउजेंड का बिजनेस ने परचेस किया। तो परचेस जितने का किया उतना हम इसके सामने लिख दिए, कोई डाउट कोई कंफ्यूजन नहीं। अच्छा, बिजनेस को अब पेमेंट कितना करना पड़ा? तो देखिए पेमेंट जो कर किया है बिजनेस वो सिक्सटी परसेंट यानी सत्ताईस हज़ार है, लेकिन बिजनेस ने सत्ताईस हज़ार पेमेंट यहाँ पे नहीं किया है क्योंकि इसको कैश डिस्काउंट भी रिसीव हुआ है। तो देखिए इसमें से कैश डिस्काउंट हटा दिए तो बिजनेस ने कितना पेमेंट किया है? पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस रुपया। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पच्चीस हज़ार जितना पेमेंट किया है चेक के थ्रू, तो पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये का बिजनेस ने जो है वो पेमेंट किया है एक्चुअल में।
ठीक है। इसके बाद डिस्काउंट कितना मिला है, 1080 रुपीज़ का यहाँ पर बिजनेस को डिस्काउंट मिला है, तो हम डिस्काउंट रिसीव में 1080 रुपीज़ यहाँ पे लिख देंगे। अभी भी कितना उधार में है, यानी हेनरी को बिजनेस जो है नियर फ्यूचर में कितना चुकाएगा, तो अठारह हज़ार रुपये अभी भी उधार पे है, जो कि नियर फ्यूचर में चुकाना होगा हेनरी को। इसीलिए यहाँ पर हेनरी का नाम भी लिखना होगा और इसके सामने कितना है, अठारह हज़ार रुपया हम लिख देंगे। क्लियर है बात? तो देखिए इधर भी आप टोटल करोगे तो आपका 45,000 आएगा और इधर भी आपका डेबिट साइड 45,000। तो according to dual aspect concept debit और क्रेडिट हमेशा मैच करना चाहिए, डेबिट और क्रेडिट दोनों इक्वल होना चाहिए। सो यहाँ पर इक्वल हो रहा है। तो इस तरीके से आपका जर्नल एंट्री बनेगा। सब कुछ किसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सोचना है, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि बिजनेस को क्या मिला, बिजनेस ने क्या दिया, किससे उधार में परचेस किया, किसको बिजनेस ने सेल किया, ये सब कुछ आपको जो है सब कुछ बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। आपका सारा जो जर्नल एंट्री है वो बन जाएगा। क्लियर है? अगर मान लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर हम कैश वाला यानी जितना बिजनेस ने पेमेंट किया वो एंट्री करते हैं, अगर हम क्रेडिट में परचेस किया, क्रेडिट में बिजनेस ने कितना परचेस किया अभी अठारह हज़ार रुपया, तो इसका जनरल एंट्री हम चाहते तो अलग से भी पास कर सकते थे, यहाँ से हटा देते हेनरी को और अलग से बना सकते थे। देखिए इस तरीके से purchase account debit to Henry, जब उधार में खरीदोगे, जब उधार में खरीदोगे तो यही जनरल एंट्री बनता है, जब बिजनेस उधार में खरीदता है तो परचेस टू हेनरी। तो यहाँ पर कितना है अठारह हज़ार और यहाँ पर भी अठारह हज़ार रुपया, ठीक है। और यहाँ पर क्या करते हैं हम, तो यहाँ पर जो होता अगर अलग से जनरल एंट्री पास कर देते हैं हम, तो यहाँ पर क्या होता, ये हेनरी यहाँ से हट जाता। देखिए बताते हैं आपको, अगर अलग से पास करना होता तो हेनरी यहाँ से हटता और यहाँ पर कितना होता सत्ताईस हज़ार रुपया। ये जनरल एंट्री यहाँ पास करते और इसके लिए अलग से हम उधार के लिए अलग से जनरल एंट्री हम पास करते छः जनवरी के डेट से। लेकिन चूंकि हम अलग अलग इसको नहीं करेंगे, चूंकि एक तारीख का ही है, मतलब एक तारीख यानी छः तारीख का ही आपका है, तो हम यहाँ पर सीधा लिखते हैं। देखिए इसको जोड़ दीजिए ला करके इसमें, तो हेनरी क्रेडिट है, हेनरी यहाँ पर हेनरी को क्रेडिट करेंगे कितना से, अठारह हज़ार से, और परचेस अठारह से डेबिट है तो अठारह हज़ार इसमें जुड़ जाएगा, तो सत्ताईस हज़ार में अठारह हज़ार जोड़ दोगे तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो इस तरीके से बनेंगे। तो हम इसको एक साइड कंबाइन करके बना दिए हैं, कंपाउंड एंट्री कर दिए हैं इसका, तो आपको इस तरीके से पास करना है। अच्छा, ये तो आपका बना। अब हम चलते हैं नेक्स्ट ट्रांजैक्शन जो है वो है आपका पंद्रह जनवरी का, देखते हैं क्या कहता है। इसको हटा दें। सबसे पहले हम जर्नल एंट्री पास कर लेंगे इसका।
फिफ्टींथ जनवरी क्या कहता है आपका? कहता है bought goods from Amit for rupees 2 lakh at terms 5% cash discount and 20% आपका ट्रेड डिस्काउंट है। कहता है paid, uh, three by fourth of the amount in cash at the time of purchase. तो यहाँ पर फिर ने, फिर से बिजनेस ने जो है वो सामान परचेज किया है। अब किससे परचेज किया है? पिछले बार हेनरी से किया था और इस बार अमित से कर रहा है बिजनेस परचेज। तो बिजनेस 2 लाख का सामान परचेज कर रहा है, जिसमें से कहता है परचेज किया। सबसे पहले चलिए एंट्री बनाते हैं। परचेज किया, बिजनेस का स्टॉक बढ़ेगा, debit part comes in purchase account को हम डेबिट कर दिए। कुछ पैसा जो है वो कैश में पेमेंट किया गया है, चेक के थ्रू नहीं कह रहा है, कैश में पेमेंट किया है। तो हम यहाँ बैंक नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम कैश लिखेंगे क्योंकि कह दिया है कैश में पेमेंट किया है। ठीक, इसके बाद कुछ पैसा जो है पेमेंट किया गया, इमीडिएट पेमेंट किया गया है, थ्री बाई फोर्थ लिखता है, तो इससे हमको समझ में आ रहा है कि कुछ पैसा पेमेंट किया गया है इमीडिएटली, तो डिस्काउंट भी रिसीव होगा यहाँ पर बिजनेस को। याद करिए, परचेज जब करते हैं तो डिस्काउंट बिजनेस को रिसीव होता है, जब सेल करता है बिजनेस तो डिस्काउंट अलाउड होता है जो हम डेबिट करते हैं। फिलहाल यहाँ पर बिजनेस को फायदा है, डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट हम यहाँ पर लिखेंगे क्योंकि बिजनेस को फायदा है। Credit all income and gain nominal account के रूल से। अच्छा, कुछ पेमेंट किया गया है और कुछ पेमेंट नहीं किया गया है, यानी बिजनेस नियर फ्यूचर में अमित को कुछ पेमेंट करेगा, यानी अभी भी जो है अमित को पेमेंट यहाँ पर बिजनेस को करना है। ठीक है, तो यहाँ पर अमित का नाम भी लिखना होगा, जैसे हम पहले वाले में बताए थे सेम वैसे ही आपका होगा। तो यहाँ पर हम अमित लिख दिए। ये तो आपका जो है जर्नल एंट्री बन गया। अब किस तरीके से इसको हम सारे अमाउंट को पुट करेंगे इस जर्नल एंट्री में, वो अब हम देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। कितने का सामान जो है बिजनेस ने परचेस किया? 2 लाख का सामान जो है वो बिजनेस ने यहाँ पर परचेस किया। 2 लाख का सामान यहाँ पर बिजनेस ने परचेस किया है और ट्रेड डिस्काउंट कहता है कि 20% है। याद रखिएगा, पहले देखिएगा कैश डिस्काउंट है, उसके बाद ट्रेड डिस्काउंट है, तो हमको पहले ट्रेड डिस्काउंट का करना है। टीडी कितना है? ट्रेड डिस्काउंट 2 लाख रुपए का 20% कितना हो गया?
चालीस हज़ार रुपया ट्रेड डिस्काउंट है। तो दो लाख में चालीस हज़ार रुपये घट जाएगा, क्योंकि ट्रेड डिस्काउंट का अलग से कोई जनरल एंट्री हम पास नहीं करते हैं। तो ट्रेड डिस्काउंट दो लाख में से चालीस हज़ार का ट्रेड डिस्काउंट है, तो बताइए कि बिजनेस ने कितने का परचेस किया? एक लाख साठ हज़ार रुपये का बिजनेस यहाँ पर परचेस कर रहा है। अब इसको आप दो भागों में बांट दीजिए, एक कैश वाला पार्ट जो बिजनेस ने कैश में परचेस किया है, दूसरा क्रेडिट वाला पार्ट जो अभी भी बिजनेस को देना है अमित को, तो दूसरा पार्ट कर दीजिए आप क्रेडिट वाला, एक जो कैश पेमेंट किया गया है और दूसरा जो अभी भी उधार पे है। ये हो गया। अब कितना जो है कैश पेमेंट किया गया है, तो कहता है कि यहाँ पर, अ, paid three by fourth of the amount in cash at the time of purchase. तो थ्री बाय फोर्थ जो है यहाँ पर, अ, कैश में पेमेंट किया गया है, कितने का? एक लाख साठ हजार रुपये का। कितना? थ्री बाय फोर कैश में पेमेंट किया गया है। तो ये आएगा आपका, ये एक लाख बीस हजार रुपया कैश में पेमेंट किया गया है, जिसमें से कैश डिस्काउंट किस पर मिलेगा आप ये बताओ। कैश डिस्काउंट जो है वो किस पर मिलेगा? जो कैश में पेमेंट किया गया है उस पर मिलेगा या उधार वाले पे मिलेगा? तो जाहिर सी बात है, छोटी सी बात है कि जो इमीडिएट पेमेंट किया जाता है उसी पर कैश डिस्काउंट मिलता है। तो इमीडिएट पेमेंट आपका एक लाख साठ हज़ार का थ्री बाय फोर्थ किया गया है, यानी एक लाख बीस हज़ार पर कैश डिस्काउंट मिलेगा। तो बाकी कितना बचा, उधार कितना है अभी? तो एक लाख साठ हज़ार का थ्री बाय फोर्थ पेमेंट किया गया है, तो वन बाय फोर्थ अभी तक नहीं किया गया है, और ये कितना हो जाएगा आपका फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ अभी भी उधार पे है। तो कैश डिस्काउंट जो है, जो इमीडिएट पेमेंट है यानी जो कैश पेमेंट है उस पर यहाँ पे मिलेगा, यानी एक लाख बीस हज़ार पे कैश डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। अब यहाँ पर सी डी माइनस कर दो, कितना है आपका कैश डिस्काउंट? एक लाख बीस हज़ार। हाँ, एक लाख बीस हज़ार आपका जो है इस पर कैश डिस्काउंट मिलेगा। और साफ-साफ लिखता है कि कैश डिस्काउंट कितना है, तो फाइव परसेंट जो है वो कैश डिस्काउंट है। तो यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार का फाइव परसेंट कैश डिस्काउंट मिलेगा, तो छः हज़ार रुपया डिस्काउंट हो जाएगा। तो पेमेंट कितना करना पड़ा? एक लाख चौदह हज़ार रुपये का पेमेंट करना पड़ा। सारी बातें क्लियर है। अब सिर्फ अमाउंट को पुट करना है, सारा फिगर आपके सामने है। हेनरी को, सॉरी हेनरी कहते हैं, अमित को बिजनेस जो है अभी कितना और पेमेंट करना बाकी है, कितना देना, उधार कितना है अभी? तो उधार देखिए साफ-साफ यहाँ लिखा हुआ है चालीस हज़ार का है। तो अमित के नाम के सामने हम कितना लिख देंगे, फोर्टी थाउजेंड लिख देंगे जो उधार है, इसीलिए यहाँ पर नाम लिखा गया है। अगर नाम सारा पैसा कैश में पेमेंट कर देता पूरा का पूरा एक लाख साठ हज़ार, तो इसका नाम की यहाँ पर कोई ज़रूरत ही नहीं थी। तो चालीस हज़ार अभी उधार है जो अमित के सामने रहेगा। अच्छा बताइए बिजनेस ने परचेस कितना किया, सबसे पहले ये देखिए, परचेस दो लाख में से टीडी हटा दीजिए ट्रेड डिस्काउंट, तो एक लाख साठ हज़ार का बिजनेस ने परचेस किया है टोटल, जिसमें से चालीस हज़ार रुपया अभी भी उधार पे है।
डिस्काउंट कितना रिसीव हुआ है, बिजनेस को फ़ायदा कितने का हुआ है, तो डिस्काउंट जो रिसीव हुआ है वो छः हज़ार का है, तो छः हज़ार डिस्काउंट रिसीव के सामने लिख दीजिए। और बिजनेस को पेमेंट कितना पर करना पड़ा, एक लाख चौदह हज़ार रुपये, तो one lakh fourteen thousand rupees आप कैश के सामने लिख दीजिए। क्लियर है बात? तो सबसे पहले बिजनेस ने परचेस कितना किया है, after trade discount one lakh sixty thousand rupees का बिजनेस ने परचेस किया है, जिसमें से उधार कितना है फोर्टी थाउजेंड। अब कैश वाली बात करते हैं तो एक लाख बीस हज़ार पेमेंट करना था, जिसमें से अमित ने बिजनेस को छूट दे दिया कितने का, छः हज़ार का, यानी एक लाख बीस हज़ार पाँच परसेंट का छूट दे दिया, तो यहाँ पर छः हज़ार रुपये का छूट दे दिया। तो अमित को, सॉरी बिजनेस को कितना पेमेंट करना पड़ा, कैश में एक लाख चौदह हज़ार का यहाँ पर पेमेंट करना पड़ा। क्लियर है बात? तो इस तरीके से जो है हम यहाँ पर जर्नल एंट्री बनाएंगे। ये क्वेश्चन का आपका एक पार्ट हो गया। इसके बाद दो आपका ट्रांजैक्शन और है इसमें, एक है, अ, जनवरी 18 का और एक है आपका जनवरी 25 का। इसको हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.